नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस एग्जाम के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 45 क्वेश्चनों के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखिए और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। उदयपुर निवासी विख्यात सारंगी वादक जिन्हें उन्नीस सौ चौरानवे में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। important question है, उदयपुर निवासी विख्यात सारंगी वादक जिन्हें उन्नीस सौ चौरानवे में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, तो उनका नाम है पंडित रामनारायण। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए दूसरा क्वेश्चन है, खड़ताल का जादूगर किसका उपनाम है? important question है मित्रों, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। खड़ताल का जादूगर ये मित्रों सद्दीक खां मंगनियार इनका उपनाम है। इसका डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोपी कृष्ण भट्ट किसके प्रसिद्ध कलाकार थे? गोपी कृष्ण भट्ट किसके प्रसिद्ध कलाकार थे? तो मित्रों ये थे तमाशा के। इसके ए ऑप्शन राइट है, तमाशा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि गीगला के बापू नाम से कौन प्रसिद्ध हुए? गीगला के बापू नाम से कौन प्रसिद्ध हुए? तो मित्रों गणपत लाल डांगी, इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। पांचवा क्वेश्चन है कि उड़ान योजना में बेस्ट प्रोएक्टिव स्टेट अवार्ड किस राज्य को मिला है? उड़ान योजना में बेस्ट प्रोएक्टिव स्टेट अवार्ड मिला है मित्रों राजस्थान को। इसका सी ऑप्शन राइट है। ये करंट जीके से संबंधित क्वेश्चन है। चलिए छठा क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग को जीतकर उसका नाम खैराबाद रखा? अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग को जीतकर उसका नाम खैराबाद रखा? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है सिवाना दुर्ग को जीतकर अलाउद्दीन खिलजी ने नाम खैराबाद रखा था। इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रत्येक सरकारी विभाग में इस हेतु नियुक्त प्राधिकारी है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रत्येक सरकारी विभाग में इस हेतु नियुक्त प्राधिकारी कौन है? लोक सूचना अधिकारी। इसका सी ऑप्शन राइट है, लोक सूचना अधिकारी। चलिए आठवां क्वेश्चन है कि निम्न में से किस केंद्र भवन के वास्तुकार चार्ल्स कोरिया थे? ऑप्शन आपके सामने, इन्हें ध्यानपूर्वक देखिए फिर इसका जवाब दीजिए।
निम्न में से किस केंद्र भवन के वास्तुकार चार्ल्स कोरिया थे? तो मित्रों इसका बी ऑप्शन राइट है जवाहर कला केंद्र, जो कि जयपुर में स्थित एक बहुकला केंद्र है। इसमें राजस्थानी कलाएं तथा हस्तकलाएं देखने को मिलती है। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जवाहर कला केंद्र कहाँ पर स्थित है, तो आपको ध्यान रखना है ये स्थित है जयपुर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस जिले में नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है, यानी कि राष्ट्रीय जीवाश्म पार्क कौन से जिले में स्थित है, ये आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने, इन्हें ध्यानपूर्वक देखिए फिर इसका जवाब है दीजिए। तो दोस्तों ये स्थित है जैसलमेर में, इसका ए ऑप्शन राइट है। कई बार पूछा जाता है कि किस उद्यान में स्थित है, तो आपको ध्यान है राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर में ये स्थित है। और आपको पता है राष्ट्रीय मरु उद्यान क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है और यहीं पर ही जीवाश्म पार्क स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि पंचायती राज संस्थाओं में चुनाव कराने का दायित्व किनके पास है? पंचायती राज संस्थाओं में चुनाव कराने का दायित्व है मित्रों राजस्थान निर्वाचन आयोग के पास। किसके पास है? राजस्थान निर्वाचन आयोग। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए ग्यारहवां क्वेश्चन है कि राज्य में मक्का के सर्वाधिक उत्पादन वाले जिले हैं। राज्य में मक्का के सर्वाधिक उत्पादक वाले जिले कौन से हैं? तो इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उदयपुर और चित्तौड़गढ़। ध्यान कर लेना दोस्तों, मक्का जिसका वैज्ञानिक नाम होता है जिया मेज, इसके उत्पादन में जो सर्वश्रेष्ठ यानी कि सर्वाधिक उत्पादन होता है वो होता है उदयपुर और चित्तौड़गढ़ जिले से। चलिए बारहवां क्वेश्चन है कि राजस्थान दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। राजस्थान दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान रखना है तीस मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है, क्योंकि तीस मार्च को तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को लगभग राजस्थान का निर्माण हो गया था, इसी कारण तीस मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान का वर्तमान स्वरूप आया था सामने, इसी कारण राजस्थान स्थापना दिवस मनाया जाता है एक नवंबर को। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कलाल संबंधित है। कलाल संबंधित है किससे संबंधित है? आपके सामने ऑप्शन है, इन्हें ध्यानपूर्वक देखिए फिर इसका जवाब दीजिए। तो मित्रों शराब बेचने का कार्य करने वाली एक जाति होती है जिसे कलाल कहते हैं, तो इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि गेप सागर झील किस जिले में स्थित है? गेप सागर झील मित्रों डूंगरपुर जिले में स्थित है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है, डूंगरपुर जिले में गेप सागर झील स्थित है।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का राज्य स्तरीय शुभारंभ कहाँ से हुआ? तो मित्रों प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का राज्य स्तरीय शुभारंभ बांसवाड़ा से हुआ था। इसका सी ऑप्शन राइट है, बांसवाड़ा। चलिए सोलहवां क्वेश्चन है, खेलकूद का सामान बनाया जाता है। खेलकूद का सामान कहाँ पर बनाया जाता है? तो खेलकूद के लिए फेमस है मित्रों हनुमानगढ़ जिला। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों कि कावड़ है कहाँ की प्रसिद्ध है? तो आपको ध्यान रखना कावड़ है बस्सी चित्तौड़गढ़ की प्रसिद्ध। और एक पूछा जाता है दोस्तों बादला कहाँ के फेमस है? बादला ये पानी की बोतलें होती है मित्रों, बादला जोधपुर के प्रसिद्ध है। और अजरक प्रिंट बाड़मेर की, जाजर प्रिंट अकोला चित्तौड़गढ़ की फेमस है। ये अक्सर एग्जाम में पूछे जाने वाले फैक्ट है, आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिसलदेव रासो नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? बिसलदेव रासो नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो दोस्तों बिसलदेव रासो नामक ग्रंथ की रचना की थी नरपति नालय ने। इसका ए ऑप्शन राइट है, नरपति नालय। ये ध्यान रखना दोस्तों, इस प्रकार है नाम इसका, नरपति नालय। और साथ में आप याद रख सकते हैं जैसे चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो की रचना की थी, हमीर रासो, जोधराज, वंश भास्कर, सूर्यमल मिश्रण, तो ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सत्ती रासो नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? सत्ती रासो इस ग्रंथ की रचना की थी सूर्यमल मिश्रण ने। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। और आप सभी को पता है इस यूट्यूब चैनल पर डेली राजस्थान पुलिस से संबंधित मॉडल पेपर अपलोड किए जाते हैं। इसी के अंतर्गत अभी तक पार्ट बी से संबंधित तिरपन मॉडल पेपर अपलोड किए जा चुके हैं, जिसमें जीके, जीएस और जीएस से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट 35 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आज तिरपनवा मॉडल पेपर आज ही अपलोड किया गया था। अगर आपने नहीं देखा है तो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और जितने भी अभी तक मॉडल पेपर अपलोड किए गए हैं मित्रों, उन्हें आप एक साथ देख सकते हैं। एक साथ देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है प्ले लिस्ट का, और प्ले लिस्ट का नाम है मिशनराजस्थानपुलिस 2020। और आप सभी को पता है ये जितने भी मॉडल पेपर मेरे द्वारा करवाए गए हैं, ये सभी के सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो आपके लिए ये मॉडल पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इन्हें जरूर देखें, अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर वीडियो आपको अच्छे लगे तो इन्हें लाइक भी करें। और आप सभी को पता है अभी जो एग्ज़ाम है वो मई में होगा राजस्थान पुलिस का। ये कल नोटिफिकेशन जारी विभाग ने कर दिया था। तो अच्छी से तैयारी कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा ऑथेंटिक बुक्स पढ़िए, एनसीईआरटी और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के जो भी सामाजिक विज्ञान और साइंस की बुक है वो भी पढ़िए, और रेगुलर अपडेट रहिए करंट जीके से। करंट जीके का योगदान सबसे ज़्यादा रहेगा। पिछली बार भी करंट जीके और साइंस से रिलेटिव पार्ट बी में क्वेश्चन पूछे गए थे और पार्ट बी में अधिकांशतः स्टूडेंट्स फेल हो गए थे। तो आपको इस पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है।
तो चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान का सबसे निकटतम स्थित बंदरगाह है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है। निकटतम जो बंदरगाह है वो है मित्रों कांडला, इसका डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, भवाई नृत्य किस संभाग का मुख्य नृत्य है? भवाई नृत्य मित्रों उदयपुर संभाग का मुख्य नृत्य है, इसका डी ऑप्शन राइट है। ये भवाई जाति के द्वारा किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। इक्कीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थानी नाटकों के जनक एवं निर्देशक कौन है? राजस्थानी नाटकों के जनक एवं निर्देशक कौन है? तो मित्रों ये है श्री कन्हैयालाल पंवार, इसका सी ऑप्शन राइट है। important question है और ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है कि राजस्थानी नाटकों के जनक कौन है? श्री कन्हैयालाल पंवार। बाईसवां क्वेश्चन है, जहूर खां मेवाती कौन है? जहूर खां मेवाती कौन है? प्रसिद्ध भफंग वादक। कौन है? प्रसिद्ध भफंग वादक, इसका डी ऑप्शन राइट है। तेईसवां क्वेश्चन है कि चरी नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना कौन है? चरी नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना कौन है? तो दोस्तों जब भी बात आए चरी नृत्य की तो इससे संबंधित नृत्यांगना कौन है? फलकूबाई। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। और दोस्तों गुलाबो कौन है? गुलाबो कालबेलिया नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना है। और मांगीबाई कौन है मित्रों? तेरह ताली नृत्य की फेमस है नृत्यांगना है। तो ये फैक्ट अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं नृत्यों से संबंधित और उनके फेमस कलाकार है उनसे भी, तो आपको ये याद है रखनी है। चौबीसवां क्वेश्चन है कि भवाई नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार कौन है? तो इसका डी ऑप्शन राइट हो जाए ये सभी। भवाई नृत्य जो कि उदयपुर संभाग का फेमस नृत्य है, ये भवाई जाति के द्वारा किया जाता है। रूप सिंह शेखावत, मांगीलाल सांवरिया और दयाराम ये भवाई नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में पत्रकारिता के विषम पितामह कहलाते हैं। तो पत्रकारिता के विषम पितामह कौन कहलाते हैं? पंडित जाबरमल शर्मा। पंडित जाबरमल शर्मा, इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए छब्बीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान की मीरा कहते हैं। राजस्थान की मीरा किसे कहते हैं? तो दोस्तों राजस्थान की मीरा कहा जाता है किसको? गौरीबाई को। इसका ए ऑप्शन राइट है। राजस्थान की मीरा किसे कहते हैं? गौरी बाई को। चलिए सताईसवां क्वेश्चन है कि खेली होती है, खेली होती है क्या होती है मित्रों? मवेशियों के पानी पीने का एक छोटा कुंड जिसे क्या कहते हैं? खेली। तो इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए अट्ठाईसवां क्वेश्चन है कि खाटू श्याम जी का मंदिर स्थित है। खाटू श्याम जी का मंदिर कहां पर स्थित है? सीकर में। इसका ए ऑप्शन राइट है।
चलिए उनतीसवां क्वेश्चन है कि शीतलेश्वर महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? शीतलेश्वर महादेव मंदिर मित्रों, ये क्वेश्चन भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है ये स्थित है झालावाड़ में। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। और दोस्तों इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन पूछे गए हैं। वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और अंत में आप यह जरूर बताएं कि इन 45 क्वेश्चनों में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्माणी माता का मंदिर कहाँ स्थित है? ब्रह्माणी माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो मित्रों ये स्थित है सोरसेन बारह में। इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए इकतीसवां क्वेश्चन है कि रूपा जी व कृपा जी नामक किसान नेताओं का संबंध किस आंदोलन से था? तो दोस्तों रूपा जी व कृपा जी जो किसान नेता थे इनका संबंध था बेंगू किसान आंदोलन से। इसका ए ऑप्शन राइट है। बेंगू कहाँ पर स्थित है? चित्तौड़गढ़ में। और ये किसान आंदोलन मित्रों 1921 में प्रारंभ हुआ। इसकी शुरुआत बेगार प्रथा के विरोध में हुई और आंदोलन का शुरुआती नेतृत्व किया था रामनारायण चौधरी ने और इसके पश्चात किसने किया? विजय सिंह पथिक ने। ये भी आपको ध्यान रखना है। और रूपा जी और कृपा जी ये जो किसान नेता थे इस आंदोलन में शहीद हुए थे, ये भी आपको याद रखना है। बत्तीसवां क्वेश्चन है कि किस राज्य ने देश की पहली वरिष्ठ नागरिक हवाई तीर्थ यात्रा योजना का शुभारंभ किया? तो वरिष्ठ नागरिक हवाई तीर्थ यात्रा योजना का शुभारंभ किया था राजस्थान ने। इसका बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है कि ग्राम सभा की वर्ष में कितनी बैठकें होना आवश्यक है? ग्राम सभा की वर्ष में मित्रों चार बैठकें होना आवश्यक है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। important question है, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है। किसी ग्राम की निर्वाचक नामावली में जो नाम दर्ज होते हैं उन व्यक्तियों को सामूहिक रूप से ग्राम सभा कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि ग्राम सभा का अध्यक्ष कहलाता है। ग्राम सभा का अध्यक्ष कहलाता है मित्रों सरपंच। कौन कहलाता है? सरपंच। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए पैंतीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान में एक राजा का दूसरे राजा के साथ होने वाले पत्र व्यवहार को क्या कहा जाता है? राजस्थान में एक राजा का दूसरे राजा के साथ होने वाले पत्र व्यवहार को खरीता कहा जाता है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। वेरी वेरी important question है, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है एक राजा का दूसरे राजा के साथ पत्र व्यवहार खरीता कहलाता है। अगला क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय राजस्थान में ए जी जी कौन थे? एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन थे मित्रों, ये आपको बताना है। तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में ए जी जी थे जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक गुरु जम्बेश्वर जी से संबंधित मुख्य स्थान कौन सा है? मुख्य स्थान बताना है दोस्तों। बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? गुरु जम्बेश्वर जी, और इनसे संबंधित मुख्य स्थान है मुकाम। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अड़तीसवां क्वेश्चन है कि राज्य मानवाधिकार आयोग की सिफारिशें हैं कैसी होती है दोस्तों? राज्य मानवाधिकार आयोग की सिफारिशें, ऑप्शन आपके सामने है दंडात्मक, बेकारी, सलाहकारी, इनमें से कोई नहीं। तो इनकी जो सिफारिशें होती है वो होती है सलाहकारी। इसका सी ऑप्शन राइट है, सलाहकारी। थर्टी नाइन क्वेश्चन है कि भूरिया बाबा आराध्य देवता है किनके है, ये आपको बताना है। भूरिया बाबा किनके आराध्य देवता है? तो ये है मित्रों गोड़वाड़ के मीणाओं के। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। गोड़वाड़ के मीणाओं के आराध्य देवता कौन है? भूरिया बाबा। चालीसवां क्वेश्चन है कि राज्य में सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख केंद्र है। राज्य में सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख केंद्र है मित्रों चित्तौड़गढ़। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। यहाँ पर मैं आपको एक फैक्ट याद करवाना चाहता हूँ। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान में सीमेंट का पहला कारखाना कहाँ पर खोला गया, तो आपको ध्यान रखना है लाखेरी बूंदी में स्थापित किया गया था। कब किया गया? 1912 में, लाखेरी बूंदी में। अगला क्वेश्चन है राजस्थान के एकीकरण के समय कोटा के शासक कौन थे? तो जब एकीकरण हुआ था उस समय कोटा के शासक थे भीम सिंह। इसका ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है पंडित मोतीलाल का संबंध किस स्थान पर रहा जहां उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त की? पंडित मोतीलाल का संबंध रहा था मित्रों खेतड़ी से। इसका सी ऑप्शन राइट है, खेतड़ी से। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राजपूतों में डावरिया से तात्पर्य है। वेरी वेरी important question है, अक्सर एग्जाम में ये मिलता है। डावरिया का क्या अर्थ है? तो कन्या विवाह में कन्या के साथ दहेज में गए दास दासियां को डावरिया कहा जाता है। इसका ए ऑप्शन राइट है। चौवालीसवां क्वेश्चन है कुंभलगढ़ किला किस जिले में स्थित है? तो मित्रों कुंभलगढ़ जो किला है ये स्थित है राजसमंद में। इसका डी ऑप्शन राइट है। और आज का अंतिम क्वेश्चन है कि कौन सा पांव यानी कि पैर का आभूषण नहीं है? ये जो चार आभूषण आपके सामने है मित्रों, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा पैर का आभूषण नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर जो कंदोरा है ये पैर का आभूषण नहीं है। कंदोरा होता है ये कमर का आभूषण होता है, ये आपको ध्यान रखना है। कणकती कंदोरा।
करदनी, ये कमर के आभूषण होते हैं। बाकी बात करें पायजेब, रमजोल और कड़ा, ये क्या है? पैर के आभूषण है। तो मित्रों ये थे इंपॉर्टेंट 45 क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टेलीग्राम चैनल का, उसे ज़रूर ज्वाइन करें और वहाँ पर आपको राजस्थान पुलिस से संबंधित नोट्स भी मिलते रहेंगे। और किसी भी क्वेश्चन में कोई भी कन्फ्यूज हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम आईडी पर डायरेक्ट पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अब जो पिछले वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में बात। हमीर रासो किस भाषा का ग्रंथ है? ये क्वेश्चन पिछले वीडियो में आपसे पूछा गया था, इसका बी ऑप्शन राइट था और आप सभी ने इसका जवाब है राइट दिया। हमीर रासो संस्कृत भाषा का ग्रंथ है और इसके लेखक कौन है? जोधराज या सारंगधर, एक ही बात है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। ये करंट जीके से संबंधित क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि 1 मार्च 2020 से राजस्थान के किस शहर से सुपोषित मां अभियान प्रारंभ किया गया? ऑप्शन आपके सामने कोटा, जयपुर, सीकर, जोधपुर। तो इसका जवाब आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर दें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।